Hello friends and my student, diploma in pharmacy के सब्जेक्ट फार्मास्यूटिक जिसका कि सब्जेक्ट कोड ER20-11T है, उसके चैप्टर 4 में इस वीडियो में हम लोग यूनिट ऑपरेशन में Size Reduction के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग Size Reduction क्या होता है, इसके Introduction, Definition के बारे में बात करेंगे और इसको हम लोग क्यों करते हैं, इसके क्या-क्या एप्लीकेशंस है उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महंताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग यूनिट ऑपरेशन में देखें तो जो Diploma in Pharmacy के सिलेबस में पहला यूनिट ऑपरेशन आपको पढ़ना है वो है Size Reduction. तो सबसे पहले हम लोग यूनिट ऑपरेशन क्या होता है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यूनिट का क्या मतलब होता है, एक, और ऑपरेशन का मतलब होता है काम। तो अगर हम लोग किसी एक काम के बारे में बात करते हैं तो वो यूनिट ऑपरेशन कहलाता है। कोई भी हमारी जो मैन्युफैक्चरिंग की प्रोसेस है वो अलग-अलग छोटे-छोटे यूनिट ऑपरेशन से मिलके बनी हुई होती है। लाइक एक सिंपल एग्जांपल लें कि अगर हम लोग टैबलेट मैन्युफैक्चरिंग की प्रोसेस के बारे में बात करते हैं तो उसमें हमें जो, अ, अलग-अलग इंग्रेडिएंट है उनको यूज़ करके एक टैबलेट को बनाना होता है। तो इस तरीके से अगर हम लोग देखें तो जो अलग-अलग इंग्रेडिएंट हैं उनके अंदर पार्टिकल्स के साइज भी अलग-अलग होंगे। तो सबसे पहले हम लोग उसके पार्टिकल के साइज को छोटा करते हैं और जो हमारा साइज का यहाँ रिडक्शन का यूनिट ऑपरेशन है उसको यूज़ करते हैं। जब पार्टिकल छोटे हो जाते हैं तो रिक्वायर्ड साइज़ के पार्टिकल्स को अलग करने के लिए हम लोग साइज़ सेपरेशन का जो यूनिट ऑपरेशन है उसको यूज़ करते हैं। रिक्वायर्ड साइज़ के पार्टिकल्स जब हमें मिल जाते हैं तो उनको प्रॉपरली मिक्स करने के लिए हम लोग मिक्सिंग के यूनिट ऑपरेशन को यूज़ करते हैं। मिक्सिंग जब कंप्लीट हो जाती है तो फिर हमें उसको ग्रैन्यूल के फॉर्म में कन्वर्ट करना होता है। तो ग्रैन्यूल के यूनिट ऑपरेशन को, जो हमारा ग्रैनुलेशन ऑपरेशन है उसको हम लोग यूज़ करते हैं। ग्रैन्यूल जब बनते हैं तो अधिकतर वो, अ, वेट होते हैं, गीले होते हैं, तो उनको सुखाने के लिए ड्राइंग के यूनिट ऑपरेशन को यूज़ करते हैं। ग्रैन्यूल जब ड्राई हो जाते हैं तो उसको फिर टैबलेट के फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग कंप्रेशन के ऑपरेशन को, अ, जो है यूज़ करते हैं। और अगर रिक्वायर्ड होता है तो फिर उसके बाद कोटिंग के ऑपरेशन को भी यूज़ किया जाता है। तो इस तरीके से हमारी एक जो, अ, एक प्रोडक्ट है उसको बनाने के लिए हमें काफ़ी सारे यूनिट ऑपरेशन को यूज़ करना होता है और हर एक यूनिट ऑपरेशन वहाँ पे एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो जब हमें ये जो सारे यूनिट ऑपरेशन हैं इनके बारे में प्रॉपर इंफॉर्मेशन होगी और इसको हम लोग अच्छे से परफॉर्म करेंगे तभी एक हमें अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट बनते हुए देखने को प्राप्त होगा। तो जो सबसे पहला यूनिट ऑपरेशन आप लोगों को पढ़ना है वो है Size Reduction. तो ये हमारे जो B.Pharm के थर्ड सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनके, अ, फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग में भी ये जो टॉपिक है वो वहाँ पे है, तो वो भी इसको जो है देख सकते हैं। हालांकि इस पे हम लोगों ने उसके लिए अलग से वीडियो प्रिपेयर कर रखा है। ये जो वीडियो है ये हमारे बेसिकली Diploma in Pharmacy के स्टूडेंट के सिलेबस के अनुसार हम लोग इसको प्रिपेयर कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग जो साइज हमारा रिडक्शन का यूनिट ऑपरेशन है अगर उसको देखें तो साइज का क्या मतलब होता है, आकार, और जो शब्द है रिडक्शन इसका मतलब होता है कम करना। तो अगर किसी भी चीज़ के साइज को हम लोग कम करते हैं तो वो जो प्रोसेस है वो हमारी यूनिट ऑपरेशन कहलाती है। वो हमारा यहाँ पे जो है Size का हमारा रिडक्शन की प्रोसेस वो कहलाती है। तो ये सबसे पहले इसकी Definition को देख लेते हैं। तो जो हमारा साइज वो रिडक्शन, ये एक यूनिट ऑपरेशन है या प्रोसेस है जिसमें हम लोग लार्ज जो सॉलिड के पार्टिकल्स हैं उनको रिड्यूस करके, कम करके, ब्रेक करके, तोड़ करके अगर स्मॉल पार्टिकल्स में कन्वर्ट करते हैं तो ये जो हमारी प्रोसेस है या यूनिट ऑपरेशन है, इसी को हम लोग साइज जो रिडक्शन है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। तो हम लोग यहाँ पे आसान तरीके से कह सकते हैं कि अगर कोई हमारे पास बड़ा पार्टिकल है और उसको अगर हम लोग यहाँ पे करते हैं रिड्यूस करते हैं और, और इसको छोटे-छोटे पार्टिकल्स में अगर तोड़ते हैं तो उस कंडीशन में ये जो प्रोसेस है ये हमारी यहाँ पे Size Reduction की प्रोसेस यहाँ पे कहलाती है और ये एक प्रकार का यूनिट ऑपरेशन होता है। तो ये जो हमारा यूनिट ऑपरेशन है इसको हम लोग जो कम्यूनिशन है उसके नाम से भी इंडिकेट करते हैं, पल्वराइजेशन के नाम से भी इसको इंडिकेट किया जाता है, या जो हमारा है डिमिन्यूशन उसके नाम से भी इसको इंडिकेट किया जाता है। तो एग्जाम में क्वेश्चन इनमें से किसी एक नाम से भी आ सकता है, तो आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो अधिकतर जो हमारे फार्मास्यूटिकल पाउडर्स होते हैं जिनको यूज़ करके हम लोग डोजेस फॉर्म्स वगैरह को प्रिपेयर करते हैं वो पॉली डिस्पर्स्ड होते हैं। जो पॉली का मतलब होता है अनेक, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसमें हमें डिफरेंट डिफरेंट साइज के पार्टिकल्स देखने को प्राप्त होते हैं। तो अगर किसी पाउडर में अलग-अलग साइज के पार्टिकल्स हैं तो वो पॉली जो डिस्पर्स पाउडर है वो कहलाता है। और अधिकतर हमारे फार्मास्यूटिकल पाउडर्स पॉली डिस्पर्स होते हैं और ये हमारी प्रोडक्शन की प्रोसेस में काफ़ी डिफ़िकल्टी को क्रिएट करते हैं। तो इसलिए अगर हम लोग देखें तो जो फार्मास्यूटिकल पर्पज़ है, हमारे फार्मास्यूटिकल वर्क हैं, उनके लिए कौन से पाउडर आइडियल होते हैं, सबसे अच्छे होते हैं, जो कि या तो हों वहाँ पे मोनो डिस्पर्स या मोनो साइज के या इक्वल साइज के अगर पार्टिकल्स हैं, एक समान साइज के अगर पार्टिकल्स हैं तो वो हमारे फार्मास्यूटिकल वर्क के लिए सबसे आइडियल होते हैं। अब अगर हम लोग बात करते हैं कि अगर कोई हमारे पास है, जो हमारे पास कोई सब्सटेंस है और उसके साइज़ को छोटा करना है तो अधिकतर हम लोग जो इक्विपमेंट यूज़ करते हैं साइज़ को छोटा करने के लिए वो अकेले यहाँ पे सफिशिएंट नहीं होते हैं। हमें वहाँ पे मोनो साइज़ के पार्टिकल्स को देने के लिए या नैरो साइज रेंज के पार्टिकल्स को हमें यहाँ पे प्रोवाइड करने के लिए, लाइक अगर मैं जो इसी में बात करता हूँ तो इसमें जब हमने यहाँ पे साइज छोटा किया तो क्या हुआ, कुछ पार्टिकल्स अभी भी यहाँ पे बड़े साइज के हैं, कुछ काफ़ी छोटे साइज के हैं, तो हमें जो प्रोसेस है उससे पॉली डिस्पर्स्ड जो पाउडर्स हैं वो देखने को मिलते हैं। अब अगर हम लोग को वहाँ पे रिक्वायर्ड साइज के पार्टिकल को प्राप्त करना है, अरे जो डिज़ायर्ड साइज है उसके पार्टिकल्स को अगर हमें पा-, प्राप्त करना है, तब हम क्या करेंगे कि जो हमारा यहाँ पे साइज के रिडक्शन का यूनिट ऑपरेशन है उसके साथ साथ में हम लोग साइज सेपरेशन के यूनिट ऑपरेशन को भी जब उसमें कंबाइंड यहाँ कर देंगे, अगर कोई छन्नी वगैरह उपयोग करेंगे और रिक्वायर्ड साइज के पार्टिकल्स को उससे छान लेंगे, अलग कर लेंगे, तब हमें वहाँ पे यहाँ पे जो मोनो साइज के पार्टिकल्स हैं या नैरो साइज रेंज के हमारे पार्टिकल्स हैं वो हमें सिंपली प्राप्त होंगे। तो इस तरीके से हम यहाँ पे इस चीज़ को कह सकते हैं कि केवल और केवल साइज को रिड्यूस करने से हमें रिक्वायर्ड साइज के पार्टिकल नहीं मिलते हैं, साथ-साथ में हमें जो साइज सेपरेशन का यूनिट ऑपरेशन है उसको भी यहाँ पे यूज़ करना होता है। अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं कि ये जो हमारा साइज का रिडक्शन का यूनिट ऑपरेशन है इसके क्या-क्या एप्लीकेशंस होते हैं, आखिर इसको हम लोग यहाँ क्यों करते हैं। तो इसका जो सबसे पहला एप्लीकेशन है वो है बेटर कंटेंट यूनिफॉर्मिटी। तो जब भी हम लोगों को अलग-अलग पाउडर को मिक्स करना होता है तो अगर वो छोटे साइज के होंगे और स्मॉल साइज के होंगे तो उनकी मिक्सिंग अच्छे से होगी, और जित जब मिक्सिंग अच्छे से होगी तो उसके अंदर कंटेंट यूनिफॉर्मिटी भी हमें हर प्लेस पे इक्वल देखने को प्राप्त होगी। मतलब कि जब हम लोगों ने उसको मिक्स किया तो जिस कंटेनर में मिक्स किया वहाँ पे जब हम लोग अच्छे से मिक्स कर देंगे तो कहीं से भी अगर छोटा सा सैंपल निकालेंगे और उसमें अलग-अलग कंपोनेंट के रेशियो को अगर चेक करेंगे तो हर जगह हमारे कंपोनेंट का रेशियो अगर सेम आ रहा है तो वो हमारा वहाँ पे उसकी कंटेंट यूनिफॉर्मिटी सिंपली कहलाती है। तो जो हमारे अलग-अलग इंग्रेडिएंट्स होते हैं उनकी जो मिक्सिंग है वो तभी इफ़िशियंट अच्छी होती है जब हमारे जो पार्टिकल है उनका साइज स्मॉल होता है और यूनिफॉर्म होता है। अब अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करें कि ऐसा बेसिकली कैसे होता है, तो जो हमारे स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं उनमें क्या होता है कि पर यूनिट वेट हमें ज़्यादा नंबर ऑफ पार्टिकल्स देखने को प्राप्त होते हैं। लाइक अगर हमारे पास कोई एक सब्सटेंस है एक के जी का है, अगर उसके पार्टिकल्स बड़े हैं तो जब उसके साइज को छोटा करेंगे तो क्या होगा, वेट तो एक के जी ही होगा, लेकिन अगर उसमें अभी तक एक लाख अगर पार्टिकल हैं तो जब साइज को हमने वहाँ पे छोटा किया तो हो सकता है अब पार्टिकल दो लाख हो जाए और छोटा करेंगे तो तीन लाख हो जाए। तो इस तरीके से हम पार्टिकल जितना स्मॉल होता है पर यूनिट वेट में हमें ज़्यादा नंबर ऑफ पार्टिकल्स देखने को प्राप्त होते हैं। और जब नंबर ऑफ पार्टिकल ज़्यादा होते हैं तो उस कंडीशन में हमारी जो मिक्सिंग है वो भी हमें अच्छी देखने को मिलती है, मिक्सिंग भी बेटर होती है। और जब मिक्सिंग अच्छी होती है तो जो कंटेंट यूनिफॉर्मिटी है वो भी हमें बेटर देखने को प्राप्त होती है। उसके बाद में जो इसका अगला एप्लीकेशन है वो है यूनिफॉर्म फ्लो। एक समान फ्लो हमें तब भी अपने पाउडर का देखने को मिलता है जब उसके पार्टिकल्स स्मॉल होंगे और इक्वल साइज के होंगे। तो अगर हमारे जो पार्टिकल हैं वो उनका साइज अगर स्मॉलर होगा, छोटा होगा और उनके अंदर जो पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन है वो वहाँ पे कंट्रोल्ड होगा, तो उस कंडीशन में हमारा जो पाउडर का फ्लो है वो हमें वहाँ पे प्रमोट होते हुए अच्छा देखने को प्राप्त होगा। अगर उसमें जो पार्टिकल्स हैं वो अलग-अलग साइज के हैं तो क्या होगा कि जो हमारे बड़े पार्टिकल्स हैं वो तो तेज़ी से नीचे की ओर फ्लो होंगे, लेकिन जो छोटे पार्टिकल्स हैं वो स्लो हमें फ्लो होते हुए देखने को प्राप्त होंगे। तो इस तरीके से अगर हम लोग फ्लो प्रॉपर्टी को देखें तो जब भी हम लोग जो टैबलेट है उसका कंप्रेशन की प्रोसेस करते हैं तो अगर फ्लो यूनिफॉर्म होता है तो हर बार डाई में हमें इक्वल अमाउंट जो ग्रेन्यूल्स हैं वो आते हुए देखने को मिलते हैं, और जब इक्वल अमाउंट ग्रेन्यूल्स आएंगे और उसका कंप्रेशन होगा तो सेम, अ, जो साइज और वेट की जो टेबलेट है वो हमें बनते हुए देखने को प्राप्त होगी। इसी तरीके से अगर हम लोग कैप्सूल की फिलिंग की प्रोसेस के बारे में बात करते हैं तो अगर हमारे ग्रेन्यूल का जो फ्लो है वो यूनिफॉर्म होगा, एक समान रूप से ग्रेन्यूल नीचे की ओर आएंगे तो हर बार कैप्सूल में हमें इक्वल साइज ग्रेन्यूल जो हमारे इक्वल वेट या इक्वल क्वांटिटी में ग्रेन्यूल फिल होते हुए देखने को प्राप्त होंगे। और इसको हम लोग तभी अचीव कर सकते हैं जब हमारा जो पाउडर है, हमारा जो ग्रेन्यूल है उसके पार्टिकल्स स्मॉल होंगे और उनमें जो साइज डिस्ट्रीब्यूशन है वो कंट्रोल्ड होगा। उसके बाद में जो इसका अगला एप्लीकेशन है वो है हमारा effective extraction of the drug. तो जब हमारा पार्टिकल स्मॉल होगा तो उसके अंदर मैस्टम या सॉल्वेंट का जो पेनेट्रेशन है वो हमें तेज़ देखने को प्राप्त होगा। तो अगर हम लोग आसान तरीके से कहें कि अगर कोई भी हमारा वेजिटेबल है या जो प्लांट ओरिजिन से हमारा हमने कोई भी चीज़ लिया है और उसके जो हमारे वहाँ टिश्यू हैं और सेल्स हैं, अगर उनका साइज स्मॉल होगा तो उसके अंदर जो मैस्टम है, लिक्विड है जिससे हम लोग एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं या कोई सॉल्वेंट है, वो उसके अंदर हमें तेज़ी से पेनेट्रेट होते हुए देखने को प्राप्त होगा। तो आसान तरीके से अगर हम लोग कहें तो चाय जब हम लोग प्रिपेयर करते हैं तो उसमें अदरक और इलायची वगैरह ऐड करते हैं। उसको क्यों ऐड करते हैं कि अदरक के अंदर के एक्टिव इंग्रेडिएंट या इलायची के अंदर के एक्टिव इंग्रेडिएंट हमारे चाय में आ जाए। उसके बाद में जब चाय बन जाती है तो हम लोग छान देते हैं और जो हमारा अदरक और वहाँ इलायची का है रेसिड्यू उसको फेंक देते हैं। तो ये जो प्रोसेस है जिसमें हम लोग प्लांट के पार्ट वगैरह को या जो एनिमल है उसके पार्ट को उपयोग करते हैं और किसी सॉल्वेंट से उसके एक्टिव इंग्रेडिएंट को हम लोग बाहर निकालते हैं, वो प्रोसेस हमारी एक्सट्रैक्शन की प्रोसेस सिंपली कहलाती है। और ये तभी अच्छी होगी, हमारा जो मैस्टम है या सॉल्वेंट है उसका पेनेट्रेशन तभी तेज़ी से होगा जब पार्टिकल्स स्मॉल होंगे। तो जब भी हम लोग चाय वगैरह को प्रिपेयर करते हैं तो जो इलायची और अदरक है उसको पहले जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स में तोड़ लेते हैं, कूट लेते हैं, पीस लेते हैं, उसके बाद में ही उसके अंदर हम लोग डालते हैं। तो, अ, या अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो जब हम लोग साइज का जो रिडक्शन है वो जब हम यहाँ पे कर लेते हैं तो उस कंडीशन में हमारा एक्सट्रैक्शन या जो लीचिंग की, अ, एक तरह से प्रोसेस होती है जिसमें एक्टिव इंग्रेडिएंट हमारा एक्सट्रैक्ट होके सॉल्वेंट में आता है, वो हमें इफ़ेक्टिव अच्छी देखने को मिलती है। उसमें हमें, अ, एक्सट्रैक्शन को होने में कम जो टाइम है वो रिक्वायर्ड होता है और कंप्लीट एक्सट्रैक्शन हमें वहाँ पे होते हुए होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे कह सकते हैं कि हमारा जो एक्सट्रैक्शन है ड्रग का वो बेहतर बनाने के लिए हमें जो सब्सटेंस है उसके साइज को छोटा करने की रिक्वायरमेंट होती है। अब अगर हम लोग यहाँ पे अगले एप्लीकेशन के बारे में बात करते हैं तो ये है इफेक्टिव ड्राइंग। तो अगर हमारे जो ग्रेन्यूल्स हैं उनका जो साइज है वो स्मॉल होगा और यूनिफॉर्म होगा तो वहाँ पे जो हमारी ड्राइंग की प्रोसेस है वो तेज़ भी होगी और इफ़ेक्टिव भी हमें देखने को सिंपली प्राप्त होगी। अगर हमारे ग्रेन्यूल का साइज बड़ा होगा तो उसको सूखने में हमें ज़्यादा जो टाइम है वो वहाँ पे लगेगा, और अगर जो उसके अंदर पार्टिकल्स हैं वो यूनिफॉर्म नहीं होंगे, कुछ पार्टिकल छोटे होंगे, कुछ पार्टिकल अगर बड़े होंगे, तो जो छोटे पार्टिकल हैं वो तो वहाँ जल्दी से सूख जाएंगे, लेकिन जो बड़े पार्टिकल हैं वो अभी भी गीले रह जाएंगे। तो ड्राइंग हमारी इफ़ेक्टिव अच्छी सिंपली नहीं होगी। ये तभी अच्छी होगी जब जो ग्रेन्यूल्स हैं उनका साइज छोटा होगा और सिंपली वो वहाँ पे यूनिफॉर्म होगा। इसीलिए हमारे जो अधिकतर होते हैं मेडिसिनल प्लांट, उनकी अगर ड्राइंग के बारे में बात करते हैं तो उसको वहाँ पे क्विक करने के लिए, तेज़ करने के लिए और अच्छा करने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि प्लांट के जो पार्ट हैं उनके साइज को हम लोग रिड्यूस कर देते हैं, और जब उसके साइज को रिड्यूस कर दिया जाता है तो ड्राइंग भी हमें वहाँ पे क्विकली और इफेक्टिवली होते हुए देखने को प्राप्त होती है। अब अगर हम लोग बात करते हैं कि इसका जो अगला एप्लीकेशन है वो है इम्प्रूव्ड फिजिकल स्टेबिलिटी। तो स्पेसिफिकली अगर हम लोग सस्पेंशन या इमल्सन के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पे जो हमारे पार्टिकल के नीचे बैठने का रेट है, जो कि रेट ऑफ कहलाता है सेडिमेंटेशन, वो हमें डिक्रीज होते हुए देखने को प्राप्त होता है जब हमारे पार्टिकल्स स्मॉल होते हैं। तो अगर कोई हमारा लिक्विड है उसके अंदर अगर जो अलग-अलग हमारे सॉलिड के पार्टिकल्स हैं अगर उसके अंदर हैं तो जब वो नीचे की ओर बैठेंगे तो क्या होगा, वो पार्टिकल जो कि बड़े होंगे वो तेज़ी से नीचे की ओर बैठेंगे, लेकिन जो पार्टिकल छोटे होंगे वो धीमे-धीमे हमें नीचे यहाँ बैठते हुए वो देखने को प्राप्त होंगे। इसीलिए अपने सस्पेंशन और इमल्सन को ज़्यादा स्टेबल बनाने के लिए हम लोग अपने जो पार्टिकल्स हैं जो उसके अंदर डालते हैं उसके साइज को छोटा रखते हैं। साइज जितना छोटा होगा हमारा सस्पेंशन और इमल्सन उतना ही स्टेबल हमें बनते हुए देखने को प्राप्त होगा। उसके बाद जो अगला एप्लीकेशन है हमारे साइज के रिडक्शन के यूनिट ऑपरेशन का, वो है इम्प्रूव्ड डिसोल्यूशन रेट। तो जो पार्टिकल्स हैं उसका साइज जितना छोटा होता जाता है उतना ही उसका जो सरफेस एरिया है वो इंक्रीज होता जाता है। तो अगर हम लोग यहाँ सिंपली बात करें कि जब हम लोग किसी भी सब्सटेंस के साइज को छोटा करते हैं तो उसका जो एक्सपोज्ड एरिया है, जो कि उसका सरफेस एरिया कहलाता है, वो हमें बढ़ते हुए यहाँ देखने को मिलेगा। और जब उसका सरफेस एरिया इंक्रीज होता है तो हमारा जो गैस्ट्रिक जूस है या इंटेस्टाइनल फ्लूइड है उसमें हमारे पार्टिकल्स हमें ज़्यादा एक्सपोज होते हुए उसके कांटेक्ट में आते हुए देखने को मिलते हैं। और जब गैस्ट्रिक जूस या इंटेस्टाइनल फ्लूइड में पार्टिकल्स ज़्यादा कांटेक्ट में आते हैं तो उनका जो रेट ऑफ डिसोल्यूशन है वो भी हमें तेज़ होते हुए देखने को प्राप्त होता है, वो उतना ही तेज़ी से डिसॉल्व भी होते हैं। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि अगर हम लोगों का पार्टिकल अगर बड़े हैं तो क्या होगा, उसको घुलने में ज़्यादा वहाँ पे टाइम लगेगा, रेट ऑफ डिसोल्यूशन कम होगा। लेकिन पार्टिकल अगर काफ़ी छोटे कर दें हम तो हम लोग तो क्या होगा, हमें अपना सब्सटेंस तेज़ी से डिसॉल्व होते हुए रेट ऑफ डिसोल्यूशन उसका बढ़ते हुए देखने को सिंपली प्राप्त होगा। वही जो फिनोमिना है उसको यहाँ हम लोग यूज़ करते हैं। उसके बाद में जो अगला एप्लीकेशन है वो है इम्प्रूव्ड रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन। तो अगर हम लोग यहाँ सिंपली देखें तो एब्जॉर्प्शन क्या होता है, जब हम लोग कोई भी दवाई को खाते हैं तो वो क्या होती है, जब उसको खाते हैं तो वो स्टमक में जाता है, वहाँ पे फ्लूइड में डिसॉल्व होता है और फिर स्टमक की वॉल को क्रॉस करके वो हमारे ब्लड में जाता है। तो ये हमारा जो सब्सटेंस है वो स्टमक से उसके ब्लड में मूवमेंट की प्रोसेस को हम लोग बेसिकली एब्जॉर्प्शन बोलते हैं। तो हमारा पार्टिकल जितना भी स्मॉल होगा, जितना छोटा होगा, उतना ही तेज़ी से वो हमारे गैस्ट्रिक फ्लूइड में या इंटेस्टाइनल फ्लूइड में डिसॉल्व होगा और उतना ही तेज़ी से वो एब्जॉर्ब होके हमारे ब्लड में आते हुए देखने को मिलेगा। उसका एब्जॉर्प्शन रेट हमारा उतना ही सिंपली यहाँ पे तेज होगा। इसीलिए हमारी जो फार्माकोपियाज हैं उसमें पार्टिकल साइज को हम लोग एक क्वालिटी कंट्रोल टूल के रूप में बेसिकली यहाँ पे यूज़ करते हैं कि हमारा जो सब्सटेंस है उसकी क्वालिटी अच्छी है कि नहीं, इसको डिसाइड करने के लिए, पता करने के लिए हम लोग उसके पार्टिकल साइज को as a quality control tool के रूप में भी उपयोग करते हैं। लाइक एग्जांपल लें तो एक हमारा कंपाउंड है जो कि होता है क्लोरमफेनिकॉल। इसके अगर एब्जॉर्प्शन के बारे में बात करते हैं, इसको अधिकतर हम लोग अपनी आँखों वगैरह में जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है उसके लिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं। तो ये अगर इसके एब्जॉर्प्शन के रेट को देखें तो क्या है कि अगर इसका जो पार्टिकल साइज है वो अप्रॉक्सीमेटली 50 माइक्रोमीटर के आसपास होता है तो इसका जो एब्जॉर्प्शन है वो काफ़ी तेज़ी से होता है। और अगर इसका पार्टिकल साइज यहाँ पे 400 माइक्रोमीटर के आसपास का अगर हम लोग यूज़ करते हैं तो इसका एब्जॉर्प्शन हमें स्लो देखने को प्राप्त होता है। तो इस तरीके से हमारे ड्रग के रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन को बढ़ाने के लिए भी हम लोग जो सब्सटेंस है उसके साइज को अगर स्मॉल रखते हैं तो हमारे उसका रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन भी हमें तेज़ देखने को प्राप्त होता है। तो I think so जो हमारा फ़र्स्ट यूनिट ऑपरेशन है जो कि Size Reduction है, उसका Introduction, Definition और एप्लीकेशन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.